दुनिया के पांच सबसे अनोखे स्मार्टफोन Cat S60 दोस्तों दुनिया के अधिकतर मुबाइल कमपनीज अपने नए स्मार्टफोन बनाते वक्त उन लोगों पर ध्यान देना भूल जाती है जिनको पत्थर की तरह मजबूत मुबाइल चाहिए ये लोग रोज रोज नए मुबाइल्स नहीं खरीद सकते और इनके जॉब में मुबाइल्स पानी में गिरने या तूटने फूटने से जल्दी खराब हो जाते हैं ऐसे लोगों के लिए है कैट एस सिक्स्टी मुबाइल इस मुबाइल की मजबूती बेमिसाल है इसे पांच मीटर पानी के नीचे एक घंटे तक रखने के बाद भी इसमें पानी की एक बूंद तक नहीं जाती इसके अलावा जो चीज इस हून को सबसे अलग बनाती है वो है इसके इन बिल्ट थर्मल इमेजिंग इसका थर्मल इमेजिंग कैमेरा धुएं और अंधेरे में बेहत काम की चीज है ये किसी भी तरह की उर्जा को डिटेक्ट कर लेता है यानि कि इसकी मदद से आप अंधेरे में छुपे हुए किसी चोर को या फिर अपने पालतु जानवर को बड़ी आसानी से देख सकते हैं इस मोबाइल को आप माइनस 25 डिगरी सेल्सियस जैसी ठंडी और 55 डिगरी सेल्सियस जैसी गरम जगाहों पर भी इस्तेमाल कर सकते हैं अपनी शुरुआती दौर में मोबाइल फोन बेहत बड़े हुआ करते थे इतने बड़े कि इनको पॉकेट में रखने की कोई भी सोच नहीं सकता था और फिर तकनीक के विकास के साथ साथ इनका आकार छोटा होता चला गया और अब टच स्क्रीन मोबाइल के आने के बाद इनका आकार एक बार फिर से हर दिन बड़ा हो रहा है ऐसे में कुछ अलग करने की चाह में बनाये गया है दनीनेक्स फोन दनीनेक्स फोन आकार में केवल 9 cm लंबा और वजन में केवल 66 ग्राम का है ये दुनिया का सबसे छूटा स्मार्टफोन है इतना छोटा कि इसे आप बच्चों की पॉकेट या फिर अपने पर्स में भी रख सकते हैं सभी तरह की स्पेसिफिकेशन से लेज ये मोबाइल वाटरप्रूफ भी है इसकी स्टेंडबाई बैटरी लाइफ 55 गंटे है और आप इसमें दो सिम कार्ड वे एक मेमरी कार्ड भी डाल सकते हैं अगर आप छोटे स्मार्टफोन पसंद करते हैं तो ये आपके लिए एक परफेक्ट चॉइस साबित होगा दनोफोन ये दुनिया का सबसे सस्ता स्मार्टफोन है जिसकी कीमत सिर्फ 500 रुपए है जैसा इस फोन का नाम है वैसा है इसका काम है इस नोफोन में ना डिस्पले है ना कैमेरा और ना ही बैटरी अरे जनाब इसे तो चार्ज करने की भी टेंचन नहीं दरसल ये फोन बनाया गया है उन लोगों के लिए जिनको मोबाइल रखने की लट लग गई है या फिर उन लोगों के लिए जिनको गुस्से में मोबाइल फैकने की आदत है इस फोन का एक और मॉडल उन लोगों के लिए भी उपलब्ध है जिनको सेल्फी लेने की बीमारी लगी है इस वाले मॉडल में स्क्रीन की जगा एक शीशा लगा हुआ है अगर आपको इन में से कोई भीमारी लगी हो तो मोबाइल आपके लिए है मोबी कोमा दोस्तों अगर आप मार्केट में अवलेबल सभी स्मार्ट फोन का एक ही जैसा लुक देखकर बोर हो चुके हैं तो ये अगला मोबाइल आपका माइंड रिफ्रेश कर देगा मोबी कोमा वाकई एक असाधारन फोन है ये फोन मॉडूल्स पर अधारित है जो कि माइक्रो लॉक्स की साहता से एक दूसरे से जुड़े रहते हैं इसके सिर्फ दो छोटे मॉडूल्स में इसका पूरा प्रसेसिंग और सिम स्लोट सिस्टम है इन दो मॉडूल्स के आगे आप जितने चाहें उतने मॉडूल्स जोड़ सकते हैं ये एक पूरी तरह से कस्टमाइजबल स्मार्टफोन है इसे आप अपनी जरूरत के हिसाब से बदल सकते हैं यानि अगर आपको फॉन कॉल्स के लिए ही इसे इस्तिमाल करना है तो आप इसे छूटा कर सकते हैं और तो और बड़ी स्क्रीन की चाह रखने वाले इसको एक मीटर तक लंबा कर सकते हैं जी हाँ एक मीटर इसका सॉफ्ट्वेर सभी मॉडूल्स को अपने आप डिटेक्ट कर लेता है जिसका मतलब है कि अगर आप स्क्रीन के बीच की जगा खाली छोड़ देते हैं तो आपके एप्स अपने आप किनारे के मॉडूल्स पर शिफ्ट हो जाएंगे फिलहाल ये एक कॉंस्टेप्ट फोन है लेकिन खबरों की माने तो जल्द ही मार्केट में अविलेबर होगा नोकिया 888 नोकिया 888 को आप सभी स्मार्ट फोन का राम देव बाबा कह सकते हैं क्योंकि एक इसी कागज की तरह फ्लेक्सिबल है इसे आप अपने कलाई पर बांच सकते हैं अपने किताब में डाल कर रख सकते हैं या जैसे चाहें वैसे इसे मोड सकते हैं इस फोन को फ्लेक्सिबल बनाने के लिए इसमें लिक्विड बैटरी और वायरिंग का इस्तेमाल किया गया है तो ये है दुनिया के सबसे अनुकी स्मार्टफोन दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें अपने दोस्तों को साथ शेर करें और हमारे चैनल रीड रिसर्ज को सब्सक्राइब करना ना भूलें धन्यवाद